नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, आज हम 28 सितंबर current affairs आज की हम लेकर आए हैं। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन, संयुक्त राष्ट्र के इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2021 में देश का प्रतिनिधित्व करने की जिम्मेदारी निम्न में से किसको प्रदान की गई? A Purnima Tiwari, B Komal Tiwari, C Manoj Agarwal, D Pramod Sachdeva. तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी पूर्णिमा तिवारी। संयुक्त राष्ट्र ने इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2021 में देश का प्रतिनिधित्व करने की जिम्मेदारी पूर्णिमा तिवारी को प्रदान की गई है। सोलहवीं वार्षिक यूएन इंटरनेट गवर्नेंस फोरम बैठक का आयोजन पोलैंड सरकार की अध्यक्षता में 6 से 10 सितंबर तक कोटोवाइस में किया जाएगा। इसका विषय इंटरनेट यूनाइटेड होगा। पूर्णिमा तिवारी उन 30 एम्बेसडर्स में से एक हैं जिन्हें एक सौ तिरानवे देशों के आवेदकों में से चुना गया है। क्वेश्चन नंबर दो, आरबीआई के नियामक अनुपालन में कमी को लेकर निम्न में से किस निजी बैंक पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगा दिया है? Axis bank, option B RBL bank, option C HDFC, option D ICICI bank. तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी आरबीएल बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक ने निजी क्षेत्र के ऋणदाता आरबीएल बैंक पर नियामकी अनुपालन में खामियों तथा banking नियमन अधिनियम के प्रावधानों का अनुपालन नहीं करने पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आरबीएल बैंक के निरीक्षण के बाद आज रिजर्व बैंक ने कुछ नियामकीय निर्देशों तथा banking नियमन अधिनियम का अनुपालन करने का मुद्दा उठाया था। उस उनमें सहकारी बैंक के नाम पर पांच बचत खाते खोलने और बैंक के निदेशक मंडल की संरचना शामिल है। क्वेश्चन नंबर तीन, गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? Option A Pragya Thakur, option B Meenakshi Lekhi, option C Kiran Kher, option D Nimaben Acharya. तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी नीमाबेन आचार्य को गुजरात से गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर के रूप में नियुक्त किया गया है। भाजपा की वरिष्ठ विधायक नीमाबेन आचार्य को गुजरात विधानसभा का सर्वसम्मति से अध्यक्ष चुन लिया गया है। वे गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी हैं। राजेंद्र त्रिवेदी के 16 सितंबर को इस्तीफा देने और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के भूपेश पटेल के नेतृत्व वाले नए राज्य मंत्रिमंडल में शामिल होने के बाद अध्यक्ष पद का अध्यक्ष का पद खाली हो गया था। क्वेश्चन नंबर चार, इंग्लैंड के निम्न में से किस ऑलराउंडर क्रिकेटर ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है?
Jos Buttler, Sam Billings, Moeen Ali या राशिद अली। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी मोइन अली ने अभी हाल ही में घोषणा की है। इंग्लैंड के ऑलराउंडर मोइन अली ने टेस्ट से संन्यास की घोषणा कर दी है। वे सात वर्षों से अपने देश के लिए टेस्ट खेल रहे थे। मोइन अली ने सात साल पहले 12 जून 2014 को श्रीलंका के खिलाफ लॉर्ड्स में अपने टेस्ट कैरियर का आगाज़ किया था। वह इंग्लैंड के लिए अब तक चौंसठ टेस्ट मैच खेल चुके हैं। इस देश इस दौरान उनतीस सौ चौदह रन बनाए हैं और एक सौ पचानवे विकेट भी लिए हैं। टेस्ट क्रिकेट में उनका सर्वोच्चतम स्कोर 155 नाबाद है। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्न में से किस देश ने 24 सितंबर 2021 को कोरोना वायरस के खिलाफ कोविशील्ड वैक्सीन को मान्यता दी है? Option A Italy, option B Japan, option C रूस, ऑप्शन डी चीन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी इटली। इटली ने 24 सितंबर 2021 को कोरोना वायरस के खिलाफ कोविशील्ड वैक्सीन की मान्यता दी है। कोरोना वायरस के खिलाफ कोविशील्ड वैक्सीन को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया था, जबकि इसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित किया गया था। इटली द्वारा इस मान्यता के साथ कोविशील्ड वैक्सीन लगाने वाले भारतीय अब एक एक इतालवी ग्रीन पास प्राप्त करने के प्राप्त होंगे। क्वेश्चन नंबर छः, विश्व रेबीज दिवस यानी वर्ल्ड रेबीज डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? दस जनवरी, अट्ठाईस सितंबर, पंद्रह मार्च, बीस जुलाई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी यानी अट्ठाईस मार्च। पूरी दुनिया में हर साल 28 सितंबर को विश्व रेबीज दिवस वर्ल्ड रेबीज डे मनाया जाता है। विश्व रेबीज दिवस पहली बार 28 सितंबर 2007 को मनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय अभियान की शुरुआत दुनिया में रेबीज के प्रतिकूल प्रभावों से पीड़ित होने के बाद की गई। विश्व रेबीज दिवस को मनाने का मकसद रेबीज पर जागरूकता फैलाने और बीमारी की रोकथाम को बढ़ावा देना है। क्वेश्चन नंबर सात, भारत सरकार ने किस तारीख को ड्रोन संचालन के लिए बाहर भारत के हवाई क्षेत्र का नक्शा जारी किया है? चौदह सितंबर 2021, बारह सितंबर 2021, चौबीस सितंबर 2021 या अट्ठाईस सितंबर 2021। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी चौबीस सितंबर 2021। भारत सरकार ने 24 सितंबर 2021 को ड्रोन संचालन के लिए भारत के हवाई क्षेत्र का नक्शा जारी किया है। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री की एक प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार नक्शा डीजीसीए के digital sky platform H T T P slash digital sky dot D G C A dot G O V dot in oblique home पर उपलब्ध है। ड्रोन अर्थव्यवस्था के लगभग सभी क्षेत्रों को भारी लाभ प्रदान करते हैं। इनमें खनन, कृषि, निगरानी, बुनियादी ढांचा, परिवहन, आपातकालीन प्रतिक्रिया, रक्षा, भूस्थानीय मानचित्रण और कानून प्रवर्तन शामिल हैं।
क्वेश्चन नंबर साठ और इस वीडियो का अंतिम, निम्नलिखित में से किस यूरोपीय देश ने हाल ही में समलैंगिक विवाह को वैध घोषित कर दिया है? इंग्लैंड, जर्मनी, स्विट्जरलैंड या फ्रांस? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड 26 सितंबर 2021 को एक जनमत संग्रह के आधार पर लगभग दो तिहाई बहुमत से समलैंगिक नागरिक विवाह और समान लिंग वाले जोड़ों के लिए बच्चों को गोद लेने के अधिकार को वैध बनाने के लिए सहमत हो गया है। इसके साथ ही स्विट्जरलैंड समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाले अंतिम पश्चिमी यूरोपीय देशों में से एक बन गया है। स्विस फेडरल चांसलरी द्वारा उपलब्ध कराए गए परिणामों के अनुसार चौंसठ पॉइंट वन प्रतिशत मतदाताओं ने समलैंगिक विवाह के पक्ष में मतदान किया है। तो नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं फिर हम अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।